प्रिय शिक्षार्थियों, संस्कृत की इस कक्षा में आप सबका स्वागत है। अब हम पाठ पाँच का शेष अभ्यास कार्य करेंगे। इसमें प्रश्न पांचवा, एतेषां प्रश्नानाम् उत्तराणि पूर्णवाक्येन वदन्तु लिखन्तु च। इन प्रश्नों के उत्तर पूर्ण वाक्य में बोलें और लिखें, यानी कि पूर्ण वाक्य में हमने इसके उत्तर देने हैं। तो पहला प्रश्न हमारे पास यहाँ लिखा हुआ है, वैदिक संस्कृतस्य प्रमुखं साहित्यं किम् अस्ति? कहता है वैदिक संस्कृत का प्रमुख साहित्य क्या है? तो इसका उत्तर आप लिखेंगे जहाँ से आपने बुक में पढ़ा है, मेरे साथ साथ लिखते चलें। ये रहा इसका उत्तर, देखें आप। चत्वारः वेदाः ब्राह्मण ग्रंथाः आरण्यक ग्रंथाः उपनिषदः च वैदिक साहित्यं कथ्यते। ये इसका उत्तर है। आप अपनी बुक पे देखें जहाँ हमने चैप्टर पढ़ा था, पेज नंबर हमारे पास दिया नीचे 51, ठीक है। तो यहाँ से लिखेंगे आप इसको, चत्वारः वेदाः ब्राह्मण ग्रंथाः आरण्यक ग्रंथाः उपनिषदः च वैदिकं साहित्यं कथ्यते। अगला प्रश्न है हमारे पास, महाकवेः कालिदासस्य कानि नाटकानि सन्ति? महाकवि कालिदास के कौन-कौन से नाटक हैं? तो इसके उत्तर में आप यहाँ से लिखेंगे, ये नहीं लिखेंगे हम कालिदासेन एव रचितानि, इनको नहीं लिखेंगे। महाकवेः कालिदासस्य स्टार्टिंग में लिखेंगे महाकवेः कालिदासस्य, जैसा प्रश्न में दिया हुआ है वैसे ही। उसके बाद अभिज्ञान शाकुंतलम मालविकाग्निमित्रम विक्रमोर्वशीयम च एतानि त्रीणि नाटकानि और साथ में सन्ति, ये लिख देंगे। वही पेज नंबर रहेगा 51। तो जैसा प्रश्न में दिए गए हैं, महाकवेः कालिदासस्य अभिज्ञान शाकुंतलम, कानी की जगह लिखेंगे अभिज्ञान शाकुंतलम मालविकाग्निमित्रम विक्रमोर्वशीयम च एतानि त्रीणि नाटकानि सन्ति। अब तीसरा, अष्टाध्यायी इति व्याकरणस्य रचयिता कः अस्ति? कहता है अष्टाध्यायी इस व्याकरण का रचयिता कौन है, रचनाकार कौन है? तो उत्तर लिखेंगे अष्टाध्यायी, जैसा है प्रश्न में वैसा लिखेंगे। अष्टाध्यायी इति संस्कृत व्याकरणस्य रचयिता कः की जगह लिख देंगे पाणिनिः अस्ति। कः अस्ति? पाणिनिः। जैसा यहाँ पे लिखा हुआ है सामने, ये देखें पाणिनिः, इसको वैसे ही फुल सेंटेंस में लिख देंगे। अगला चौथा प्रश्न है, सर्वे मिलित्वा किम गायन्ति? सभी मिलकर के क्या गाते हैं? तो इसका उत्तर है, इसको वहाँ लिख देंगे, जगह कम है लेकिन थोड़ा एडजस्ट करके लिखेंगे इसको। सर्वे मिलित्वा गायन्ति वयं पठाम संस्कृतम वयं लिखाम संस्कृतम सदा वदाम संस्कृतम प्रचारयाम संस्कृतम जयतु संस्कृतम जयतु भारत। सभी मिलकर के ये सब गाते हैं, तो इसका उत्तर यही है। ठीक है, यहाँ से लेकर के और यहाँ तक लिखेंगे इसको।
अगला प्रश्न है, अस्माकं संस्कृतेः सभ्यतायाः च मूलं कुत्र निहितं? हमारी संस्कृति और सभ्यता का मूल किसमें निहित है? तो इसका उत्तर दिया है, अस्माकं संस्कृतेः सभ्यतायाः च मूलं संस्कृत भाषायाम एव निहितम अस्ति। ये भी पेज नंबर फिफ्टी वन और फिफ्टी टू पे दिए है, परंतु इसको आ, कुछ एडजस्ट करके लिखना पड़ता है। कुछ अक्षर पेज नंबर फिफ्टी वन से और कुछ पेज नंबर फिफ्टी से उठाने पड़ने हैं, इसलिए मैंने इसको यहाँ पे लिख दिया हुआ है। अस्माकं संस्कृतेः सभ्यतायाः च मूलं संस्कृत भाषायाम एव निहितम अस्ति, ऐसा करके आप लिखेंगे। अब अगला और छठा प्रश्न है, स्थूल पदमाधृत्य प्रश्न निर्माणं कुर्वन्तु। स्थूल पद को आधार बना करके आप प्रश्न निर्माण करें। तो पहला स्थूल पद क्या है? छात्राः संस्कृत दिवसस्य आयोजनं कृतवन्तः। छात्रों ने संस्कृत दिवस का आयोजन किया। क्तवतु प्रत्यय है कृतवन्तः, जो कि हटा दिए गए हैं फिलहाल अभी के लिए। तो छात्राः, छात्रः छात्रौ छात्राः, पुल्लिंग में प्रथमा का बहुवचन, तो हम भी क्या करेंगे, किम शब्द पुल्लिंग प्रथमा का बहुवचन लेंगे, कह कौ के, के संस्कृत दिवसस्य आयोजनं कृतवन्तः और प्रश्नवाचक चिन्ह लगाएँगे। छात्रैः एका प्रश्नोत्तरी आयोजिता, तो छात्रैः तृतीया का बहुवचन जैसे रामैः, तो प्रश्न बनेगा कैः, एका प्रश्नोत्तरी आयोजिता और प्रश्नवाचक चिन्ह। भवभूति उत्तर रामचरितम अरचयत, भवभूति ने उत्तर रामचरित की रचना की, तो उत्तर रामचरितम, तो यहाँ पे करेंगे हम किम, क्योंकि ग्रंथ है ये, तो उत्तर रामचरितम नपुंसकलिंग में दिया हुआ तो हम इसको लिख देंगे किम। कालिदासे त्रीणि नाटकानि रचितानि, तो त्रीणि जहाँ संख्यावाची होता है वहाँ हम क्या करते हैं, पीछे प्रश्न में भी पूछा था कति, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे कालिदासेन कति नाटकानि रचितानि। अब है रामायणम वाल्मीकेः रचना अस्ति, तो रामायणम कस्य रचना अस्ति, क्योंकि वाल्मीकेः ये पंचमी षष्ठी का एक वचन है, यानी कि किसकी रचना है, खासकर षष्ठी का, तो हम यहाँ कस्य लगाएँगे। एक बार इनके जो सांकेतिक उत्तर है इनको देख लें प्रश्नवाचक पद के, मैंने यहाँ सिर्फ एक एक शब्द लिखा है आपको बताने के लिए, ठीक है। आप इसको पूर्ण वाक्य में लिखेंगे और प्रश्नवाचक चिन्ह लगाएँगे। तो छात्राः का के, छात्रैः का कई, उत्तर रामचरितम का किम, त्रीणि का कति, वाल्मीकि वाल्मीकि का कस्य। ये बता भी दिया गया है कि क्यों इस तरह से हुआ है, फिर भी यदि आपको समझ नहीं आए तो आप पूछ सकते हैं। अब आगे मूल्यात्मक प्रश्न में लिखता है कि इस पाठ में आपने संस्कृत भाषा में अनेक ग्रंथों के नाम पढ़े, जिनमें से कि वाल्मीकि का लिखा हुआ रामायण भी है। रामायण में रामायण इति ग्रंथे, वो कहता है रामायण इस ग्रंथ में श्री राम का चरित्र चित्रण है और श्री राम अपने गुरु का आदर करते थे, वह अपने पिता की आज्ञा का पालन करते हुए वन को भी गए। तो पहला प्रश्न आपसे पूछा है भवान भवती, अर्थात भवान पुल्लिंग में आप, भवती स्त्रीलिंग में आप। स्वपितृभ्याम किम किम करोति, आप अपने पिता माता पिता के लिए क्या क्या करते हैं। रामायण इस ग्रंथ में अन्य कौन कौन से आदर्श हैं, ये आप नोट करें, लिखें। अब नीचे एक तालिका दी गई है, उसमें बहुत सारे संस्कृत के प्रसिद्ध ग्रंथ हैं, ठीक है। तो और भी कहता है चार प्रसिद्ध ग्रंथ है, जो पाठ में आपने पढ़े वो तो हैं ही, इसके अलावा चार अन्य प्रसिद्ध ग्रंथ हैं, उनके नामान नामा तेषाम नामानि चित्वा लिखन्तु, उनके नाम चुन करके लिखें। आप इनमें से कैसे चुनेंगे आप, ये देखिए यहाँ पे पहले रामायणम, ये तो आपने पाठ में पढ़ा है, इसको आप स्केल से अच्छे से लाइन खींच लेंगे ऐसे, मैं ऐसे बता रहा हूँ आपको, अभी आप इसको पाठ से देख सकते हैं, पाठों के नाम यहाँ से, ये इसमें वे नहीं आएगा, सिर्फ ये हमारे पास आएगा इतना सा। ये देखें रामायणम, ठीक है। आप स्केल से इसको सुंदर से लिख करके और कलर भी कर सकते हैं, ये इसमें नहीं आएगा। ये आ गया हमारे पास रामायण। अगला देखें, यहाँ से स्टार्ट हुआ गीत गोविंदम, ये भी एक ग्रंथ है गीत गोविंदम। अगला देखें, ये देखें आप यहाँ पर ये लिखा हुआ यहाँ से मनुस्मृति, ये भी एक ग्रंथ है। स्केल से अच्छे से लाइन लगाएँगे और इसको हाइलाइटर से हाईलाइट करेंगे अलग अलग रंगों से, ताकि ये अच्छे से दिखे। अब देखो ये महाभारत म, यानी कि ऐसे भी आप इसको जोड़ सकते हैं, महाभारतम बनेगा ये ऐसे, ठीक है। ऐसे करके देखिए इसको, ये बन गया आपके पास महाभारतम। ऐसे ही आप और भी ढूंढे इसमें, एक और देखेंगे, ऐसे ही देखिए इसमें लिखा है यहाँ से शुरू हुआ उत्तर रामचरितम, इसको भी रेखांकित करेंगे साथ साथ में, तो ये बन गया हमारे पास उत्तर रामचरितम, ये भी ग्रंथ है भवभूति के द्वारा लिखा हुआ। साथ में यहाँ पे एक और दिया हुआ हमारे पास, देखिए उपनिषद, इसको भी हाईलाइट करेंगे, पहले स्केल से अच्छे से इसको रेखांकित करेंगे, फिर इसे हाईलाइट करेंगे आप। ये सामने लिखा हुआ हमारे पास उपनिषद, ठीक है। चार यहाँ नाम लिखेंगे आप और चार यहाँ पे आपको नाम लिखने हैं इसके। इस प्रकार जो जो ग्रंथ हमने ढूंढे, रामायणम, उपनिषदा, उत्तर रामचरितम, फिर इसमें मनुस्मृति है, इस प्रकार इन सब ग्रंथों के नाम यहाँ पे लिखेंगे। चार अन्य और ढूंढेंगे, उनके नाम यहाँ पे लिखेंगे, जैसे गीत गोविंदम, महाभारतम, वो इस प्रकार यहाँ पे लिखते चले जाएँगे। यह गतिविधि आपके लिए है, इसमें से आप ढूंढेंगे और नाम, इसमें छः मैंने ढूंढ दिए, बाकी आप ढूंढेंगे। ढूंढना क्या है, देखिए जैसे ये लिखा हुआ यहाँ पे हमारे पास पंचतंत्रम, यहाँ से स्टार्ट करेंगे पंचतंत्रम, यहाँ तक इसे रेखांकित आप कर लेंगे। इस प्रकार अन्य ग्रंथों के नाम भी इसमें से आप ढूंढेंगे और इनको यहाँ पर लिख देंगे पृष्ठ संख्या पचपन पे। इति ओम शम।